हेलो दोस्तों नमस्कार मैं हूं अर्जुन और स्वागत है आप लोग का मेरे यूटूब चैनल कुछ भी में अब यहां मैं वरार्थी के बस अड़ा आप देख सकते हैं वरार्थी सीटिट ट्रांसपोर्ट सर्विसेज यह कैंट रेलवे कैंट स्टेशन के अपोजिट साइ हो तो आप यहां से आसानी से बस पकड़ सकते हैं आप देख सकते हैं बहुती भाई संक्या में बस है इसके अपोजिट साइड में कैंट रेलवे स्टेशन है वारार्थी का और इधर बस आपको केवल बसी बस दिखेंगे बहुत सारी बस है यहां पर आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश परिवहन यहां से बस जो है कि वारार्थी से मव जौनपूर बलिया गाजीपूर चंदवली जितने भी आसपास के जिले हैं सबी जगह जाते हैं आप देख सकते हैं जन्रत कासी डीपो उत्तर प्रदेश परिवहन जौनपूर डीपो कासी डीपो सौनभद्र डीपो बहुत सारी बसेज हैं यहां पर जो कि हर जीला में जाती है और यहां से दूसरे प्रदेश में भी जाती है जैसे कि यहां से बस जाती है लखनौ आजमगड और इलहाबाद कहीं भी आपको जाना हो अगर आपका ट्रेन छुट गया है ट्रेन नहीं मिल पाया है किसी कारण वस तो आप बस आसानी से पकड़ सकते हैं यहां से और अपने गंतबे तक, अपने मंजिल तक आसानी से जा सकते हैं कोई असुभदा नहीं होगी आपको क्योंकि बस सेवा यहाँ पर उपलब्द है और वो आसानी से आपको मिल जाएगी कम रेट पर मिल जाएगी आपको प्रताब गर्द दीपो आप देख सकते हैं सामने और यहाँ पर पानी की बेवस्था देख सकते हैं कोई भी आत्री आता है अगर प्यास लगी है तो पानी कि शुभदा है उदर पेशाब खाना है बातरूम है, टॉयलेट है, सब कुछ यहाँ पर है आप देख सकते हैं किसी तरह की कोई असुभदा नहीं है यहाँ पेशाब घर है किसी को पेशाब लगी हो तो आप यहाँ से कर सकते हैं आपर और देखिए इधर बस की जो खराबी आ जाती है बस में तो यहाँ पे बनाने के लिए खड़ी की गई है टुटी-फुटी बस मरमत के लिए बस में कोई भी खराबी आ जाती है तो यह वर्क्साप है इसमें प्रवेश्वरजीत है गेट लगा है तो हम अंदर नहीं जाएंगे आप देख सकते हैं बस जितनी भी खराब हो चुकी है डैमेज हो गई है सब खड़ी है इधर और भी गाडिया है तो यहाँ पे इनकी मरमत होती है और ठीक होने के बाद यह बस फिर से चलती है और यह सब बसेज अभी अपने गंतबे तक जाने के लिए रेडी हैं सही कंडिशन में हैं इसमें यात्री बैठेंगे और यह बस अपने मंजिल की तरफ उनको ले जाएगी आज मैं इधर आया था रेलवे का इंट स्टेशन तो मैंने सोचा कि आप लोगों को भी यहां का द्रिश्ट दिखाया जाए यहां की जो सुविधा है बहुत ही अच्छी है देखकर अच्छा लगा मुझे कोई अभिवस्था नहीं है हर तरह की सुविधा यहां पर है तो आपको जब भी कभी बनारोस से कहीं दूसरे जीले में जाना है कहीं दूसरे प्रदेश में जाना है अगर आप पर ट्रेन छुट गया है किसी कारण वस तो आप यहां आकर बस पकड़तकते हैं और अपने गंतव तक अपने मंजील तक आसानी से जा सकते हैं आपको कहीं भटक नहीं जो जो कैंट रिल्वे स्टेशन है उसी के थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो जस्ट अपोजिट साइड में यह है हमारा बस अड़्डा यहां देखे दुकान है कोई भी सामान खरिदना हो आपको बिस्कुट चाए तो आप यहां कर सकते हैं और देखे यहां लगा है डिलक्स हो चाले बातरू में नहाने की सुविदा है हर तरह की यहां सुविदा है तो ठीक है और आप यहां देख सकते हैं यात्रियों के ठैरने के लिए बैठने के लिए बहुत ही अच्छी व्योस्ता की गई है यहां यात्री आराम से बैठ सकते हैं अगर बस लेट है तो यहां बैठ करके प्रतिशा कर सकते हैं त्रीक है दोस्तों सिर्फ आपको यहीं मैं दिखाना चाहता था धन्यवाद झालब करता है